नमस्कार, मैं हूं प्रिया। आज है उन्नीस फरवरी। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार के लाल ने डेब्यू मैच में दुनिया में सबसे ज्यादा रन बनाने का बनाया रिकॉर्ड। बिहार के सभी सरकारी स्कूल में इस दिन से होगी नौवीं की परीक्षा। कर्मियों के वेतन, छुट्टी से लेकर ट्रांसफर तक जुड़े लाभों का होगा वन स्टॉप समाधान। गोवा से अधिक विदेशी पर्यटकों को भा रहा है बिहार। वोट के महत्व पर बनाए वीडियो, मिलेगा पुरस्कार। अब चले बढ़ते हैं बिहार की पच्चीस बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बिहार के लाल ने डेब्यू मैच में दुनिया में सबसे ज्यादा रन बनाने का बनाया रिकॉर्ड। कहते हैं क्रिकेट संभावनाओं का खेल है। क्रिकेट आखिरी गेंद तक दर्शकों की भावनाएं अपने टीम, अपने पसंदीदा खिलाड़ी के साथ जोड़े रखता है। ऐसे में आज बिहार के खिलाड़ी ने वो कारनामा कर दिखाया जो आज तक विश्व के किसी खिलाड़ी ने नहीं किया। बिहार क्रिकेट के इतिहास में ऐसा स्वर्णिम पन्ना जुड़ गया है। आपको जानकर ये गर्व होगा कि बिहार रणजी टीम के खिलाड़ी ने प्रदेश का नाम तो रोशन किया ही, साथ ही साथ उस खिलाड़ी के नाम विश्व रिकॉर्ड भी बन गया है। जी हां, आपने सही सुना, विश्व रिकॉर्ड बन गया है। रणजी ट्रॉफी में बिहार और मिजोरम के मैच में Sakibul Ghani ने विश्व रिकॉर्ड बनाया। वो अपने डेब्यू मैच के फर्स्ट क्लास मैच में तीसरा शतक लगाने वाले दुनिया के पहले बल्लेबाज बन गए हैं। आपको बता दें कि गनी ने मिजोरम के खिलाफ खेलते हुए चार सौ पांच गेंदों में तीन सौ इकतालीस रन की शानदार पारी खेली है। इस दौरान उन्होंने छप्पन चौके और दो छक्के लगाए। आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे राजकमल चौधरी की। राजकमल चौधरी हिंदी और मैथिली के प्रसिद्ध कवि और कहानीकार थे। मैथिली में स्वरगंधा कविता, राजकमल आदि कविता संग्रह, एकता चंपाकली, एकता विषधर और आदि कथा, फूल पत्थर और आंदोलन उनके चर्चित उपन्यास है। हिंदी में उनकी संपूर्ण कविताएं भी प्रकाशित हो चुकी है। राजकमल चौधरी का जन्म उत्तरी बिहार में मुरलीगंज के समीपवर्ती गांव रामपुर हवेली में हुआ था। उनका वास्तविक नाम मनिंद्र नारायण चौधरी था, लेकिन स्नेह से लोग उन्हें फूल बाबू कहकर पुकारा करते थे। बचपन के आरंभिक दिनों में उनकी मां त्रिवेणी देवी का असामयिक निधन हो गया था। छोटे मनिंद्र को अपनी मां के आंचल की कमी का गहरा प्रभाव पड़ा। उनका शुरुआती बचपन अपने पैतृक गांव महिषी में गुजरा। बिहार के सभी सरकारी स्कूल में इस दिन से होगी नौवीं की परीक्षा। बिहार बोर्ड इस बार दसवीं और बारहवीं की परीक्षा तो अपने स्तर से आयोजित करवा ही रहा है। अब बोर्ड ने नौवीं की परीक्षा को भी आयोजित करवाने का ऐलान कुछ समय पहले ही किया था। हालांकि कोरोना की तीसरी लहर के कारण ये तय नहीं हो पाया था कि इस परीक्षा का आयोजन आखिर कब होगा, लेकिन अब फाइनली इस परीक्षा का आयोजन किया जा रहा है। बिहार बोर्ड की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार बिहार बोर्ड अब नौवीं की परीक्षा छब्बीस फरवरी से ले रहा है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की तरफ से निर्देश जारी किए जाने के बाद नौवीं की परीक्षा सफलतापूर्वक आयोजित करने की तैयारी शुरू कर दी गई है। इस परीक्षा में बिहार विद्यालय परीक्षा समिति में पंजीयन कराने वाले सभी छात्र छात्राएं शामिल होंगे। परीक्षा का आयोजन दसवीं की सेंटर परीक्षा के अनुरूप ही करने का निर्देश बिहार बोर्ड ने दे दिया है।
बिहार के चुनिंदा कोविड टीका शिविरों में अब होगी मुफ्त स्वास्थ्य जांच। स्वास्थ्य विभाग कोविड टीकाकरण शिविरों में अब मुफ्त स्वास्थ्य जांच की सुविधा बहाल करने की योजना पर काम कर रहा है। फिलहाल प्रयोग के तौर पर बेगूसराय जिले में ये योजना लागू की गई है। जल्द ही इसे अन्य जिलों के कुछ चुनिंदा टीका केंद्रों पर योजना को विस्तार देने की तैयारी है। बीते चौदह महीने में स्वास्थ्य विभाग ने ग्यारह करोड़ इकहत्तर लाख अंठानवे हजार चार सौ सड़सठ लोगों का टीकाकरण कर दिया है। अब टीकाकरण केंद्रों पर मुख्य रूप से दूसरी डोज अथवा सतर्कता डोज लेने वाले आ रहे हैं। टीका केंद्रों पर तैनात कर्मियों का समुचित उपयोग हो सके, इसके लिए विभाग ने टीका केंद्रों पर मुफ्त स्वास्थ्य जांच की योजना लागू करने का फैसला किया है। अब ताइवानी पपीते का बिहारवासी चख सकेंगे स्वाद। इस बार बिहारवासियों को ताइवानी पपीता खाने का मौका मिलने वाला है, क्योंकि इस बार भागलपुर जिले के चार प्रखंडों में ताइवानी पपीते की खेती होने वाली है। इसी महीने सेंटर ऑफ एक्सीलेंस देसरी vaishali से पौधे को पहुंचाने का काम कर दिया गया है। जैसे ही यह पौधा भागलपुर पहुंच जाएगा, इसे किसानों के बीच में वितरित किया जाएगा। बनाई गई योजना के अनुसार छह दशमलव चार दो हेक्टेयर में पपीते की खेती होगी। पपीते की खेती करने वाले किसानों का चयन कर लिया गया है। कहलगांव और बिहपुर के चार चार किसान पपीते की खेती करेंगे। बिहपुर में छह दशमलव पांच शून्य एकड़ में पपीते की खेती होगी। जगदीशपुर और शाहकुंड प्रखंड में एक एक किसान पपीते की खेती करेंगे। नौसेना पोत मरम्मत यार्ड ने निकाली रिक्तियां। नौसेना पोत मरम्मत यार्ड ने सिविलियन मोटर ड्राइवर के कुल मिलाकर चौदह पद पर आवेदन की मांग की है। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अभ्यर्थियों के पास मैट्रिक पास और फर्स्ट लाइन मेंटेनेंस का अच्छा ज्ञान होना जरूरी है। इसके अलावा उम्मीदवारों के पास भारी वाहन और मोटरसाइकिल के लिए वैध ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। एक साल का ड्राइविंग एक्सपीरियंस भी जरूरी है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार अंतिम तारीख नौ अप्रैल दो हजार बाईस तक आधिकारिक website W W W dot join Indian navy dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके साथ ही आप इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए यू आर एल से जाकर ले सकते हैं। Bihar police कांस्टेबल भर्ती पी टी का नया स्केड्यूल हुआ जारी। केंद्रीय चयन परिषद बिहार सिपाही पुलिस ने बिहार पुलिस कांस्टेबल भर्ती के पी ई टी यानी कि शारीरिक दक्षता परीक्षा का नया स्केड्यूल जारी कर दिया है। ये परीक्षा चौबीस फरवरी दो हज़ार बाईस से शहीद राजेंद्र प्रसाद सिंह राजकीय उच्च विद्यालय गर्दनीबाग patna में आयोजित की जाएगी। ताजा नोटिस के मुताबिक चौबीस फरवरी से ग्यारह मार्च दो हज़ार बाईस तक की परीक्षा कार्यक्रम पहले की तरह ही रहेगी। अट्ठाईस जनवरी से बाईस फरवरी तक की शारीरिक दक्षता परीक्षा का आयोजन अब पंद्रह मार्च से आठ अप्रैल के बीच होगा। इन अभ्यर्थियों को पहले जारी किए गए एडमिट कार्ड ही मान्य होंगे। इस भर्ती अभियान के तहत कुल आठ हजार चार सौ पंद्रह रिक्त पदों पर नियुक्तियां की जाएंगी। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि पहले पी ई टी का आयोजन अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार बाईस से चार फरवरी तक होना था, लेकिन कोरोना के चलते इन्हें टाल दिया गया था। बिहार में लंबित विभागीय जांच के मामलों का निष्पादन जल्द से जल्द करने का आदेश। हाल ही में बिहार के सभी जिलों के समीक्षा का काम किया गया है, जिसमें यह पता चला है कि बिहार में पिछले कुछ महीनों के दौरान ए एल टी एफ ने कई जिलों में काफी बड़ी संख्या में कार्रवाई कर शराब की बड़ी खेप की बरामदगी की है। साथ ही पुलिस मुख्यालय ने सभी जिलों को निर्देश दिया है कि जितने भी विभागीय जांच से जुड़े मामले लंबित पड़े हैं उनका निपटारा जल्द से जल्द होना चाहिए। इसको लेकर मार्च के पहले सप्ताह में सभी रेंज के आई जी और डी आई जी को संबंधित जिलों के एस पी के साथ समीक्षा बैठक करने का निर्देश दिया गया है ताकि मामलों के निष्पादन में आ रही दिक्कत को दूर किया जा सके और इन पर जल्द ही अंतिम निर्णय लिया जा सके। D G P S के सिंघल ने सभी जिलों में शराब के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए गठित एंटी लीकर टास्क फोर्स की कार्यप्रणाली की समीक्षा की है। अगले चौबीस घंटे बाद बिहार में बढ़ेगी गर्मी। आमतौर पर बसंत पंचमी के बाद ठंड की विदाई शुरू हो जाती है, लेकिन इस बार ठंड का सितम कुछ ज्यादा दिनों तक देखने को मिला। वर्तमान समय की बात करें तो पछुआ हवा के कारण सुबह और शाम को गुलाबी ठंड का एहसास हो रहा है, लेकिन अब जल्द ही बिहार वासियों को गर्मी का सामना करना पड़ सकता है। मौसम विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार चौबीस घंटे के बाद बिहार वासियों को गर्मी का एहसास होने लगेगा। मौसम विभाग के मुताबिक पछुआ और उत्तर पछुआ हवा का प्रवाह पूरे राज्य में सतह से एक दशमलव पांच किलोमीटर ऊपर तक बना हुआ है। इसकी गति आठ से दस किलोमीटर प्रति घंटे की है। हवा के प्रभाव से राज्य में अगले चार दिनों तक मौसम शुष्क बना रहेगा। इसके बाद पांचवें दिन दक्षिण पूर्व विभाग के एक या दो स्थानों पर हल्की बारिश या बूंदाबांदी की संभावना है। अपर मुख्य सचिव ने भू अर्जन अफसरों को दिया टास्क। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के अपर मुख्य सचिव विवेक कुमार सिंह ने डाटा एंट्री का काम आधा अधूरा होने पर अपनी नाराजगी जताई है। सेंट्रल एम आई एस का डेटा ठीक से भरा नहीं होने के कारण ही अब जिला भू अर्जन पदाधिकारियों को फटकार लगाई गई है। दो दिन के अंदर तक डेटा को ठीक से भर लेने का निर्देश दिया गया है। डाटा ठीक से नहीं भरे होने से राज्य के बीच बिहार की रैंकिंग प्रभावित हो सकती है। इसको लेकर विवेक कुमार सिंह ने पटना के पटेल भवन में हुई जिला भू अर्जन पदाधिकारियों की मासिक बैठक में कहा कि अधिग्रहित भूमि के मुआवजे में समानता होनी चाहिए। कर्मियों के वेतन, छुट्टी से लेकर ट्रांसफर तक जुड़े लाभों का होगा वन स्टॉप समाधान। बिहार के सरकारी कर्मियों के सेवा रिकॉर्ड, वेतन पर्ची, छुट्टी, स्थानांतरण, सेवानिवृत्ति और अन्य लाभ के लिए अब वन स्टॉप समाधान होने वाला है। बिहार में इसके लिए एक अप्रैल दो हज़ार बाईस से वित्त विभाग के माध्यम से मानव संसाधन प्रबंधन प्रणाली लागू किया जाएगा। बीते दिन वित्त विभाग के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ ने इसको लेकर सभी विभागों के अपर मुख्य सचिव, प्रधान सचिव, सचिव, सभी प्रमंडलीय आयुक्त और सभी जिला पदाधिकारी को निर्देश जारी किया। डॉक्टर सिद्धार्थ के अनुसार सभी सरकारी कर्मचारियों के लिए मानव संसाधन प्रबंधन प्रणाली लागू करने का निर्णय लिया गया है। यह प्रणाली बिहार सरकार के कर्मचारियों के लिए मानव संसाधन से संबंधित गतिविधियों के लिए मुख्य प्रणाली होगी। बिहार में जल्द ही होगी रोल आउट मैनेजर की तैनाती। बिहार में सड़क दुर्घटनाओं पर अंकुश लगाने के लिए ऑनलाइन निगरानी के लिए आई रेड सॉफ्टवेयर को बिहार में लागू किया जा रहा है, जिसके बाद सड़क दुर्घटनाओं की लाइव एंट्री होगी और दुर्घटनाओं का सटीक कारण का पता लगाया जा सकेगा। उसके बाद ही इसे बेहद आसान हो जाएगा। इस सॉफ्टवेयर को कई जिलों में शुरू करने का काम किया गया है। इसको लेकर ही सभी जिलों में रोल आउट मैनेजर की नियुक्ति की जा रही है। एन आई सी के माध्यम से मैनेजर की नियुक्ति शुरू की गई है। इससे उम्मीद है कि आसानी से सड़क दुर्घटना का माइक्रो स्तर पर कारणों का पता लगाया जा सकेगा। हालांकि इसको लेकर संबंधित विभागों के साथ सभी तरह के समन्वय स्थापित करने होंगे। अभी राज्य में सड़क दुर्घटना के बाद परिवहन पुलिस, पथ निर्माण और स्वास्थ्य विभाग को मिलकर रिपोर्ट तैयार करने का आदेश जारी किया गया है।
बिहार बोर्ड ने शुरू किया इंटर की कॉपियों को मूल्यांकन के लिए भेजने का काम। बिहार बोर्ड की इंटर की परीक्षा के सफलतापूर्वक समापन के बाद अब इंटर की कॉपियों के मूल्यांकन का काम शुरू होने वाला है। इसको लेकर बिहार बोर्ड ने तैयारियां भी तेज कर दी। परीक्षा समिति द्वारा आयोजित इंटर की परीक्षा की कॉपियों की बारकोडिंग का काम खत्म हो गया है। अब कॉपियों को मूल्यांकन केंद्रों पर भेजा जा रहा है। इंटर की कॉपियों का मूल्यांकन छब्बीस फरवरी से शुरू हो जाएगा। इसके पहले परीक्षकों को मूल्यांकन केंद्र पर योगदान करना है। इसके पहले परीक्षकों को मूल्यांकन केंद्रों पर योगदान करने की नसीहत भी साथ ही में दी गई है। कॉपी जांच का काम खत्म होते ही टैबुलेशन यानी कि मार्कशीट बनाने का काम शुरू हो जाएगा। गोवा से अधिक विदेशी पर्यटकों को भा रहा है बिहार। बिहार में पर्यटन को बढ़ावा देने का काम लगातार किया जा रहा है। यही कारण है कि बिहार सरकार पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए एक के बाद एक काम भी कर रही है। इसी बीच बिहार के लिए एक गौरवान्वित करने वाली खबर सामने आई है, जिसके तहत विदेशी पर्यटकों को भी बिहार भा रहा है। आलम यह है कि मौज मस्ती के लिए चर्चित गोवा से अधिक विदेशी पर्यटक बिहार आ रहे हैं। केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय की तरफ से रिपोर्ट में यह खुलासा हुआ है। जारी रिपोर्ट के अनुसार विदेशी पर्यटकों को भाने वाले राज्यों में बिहार देश के शीर्ष दस राज्यों में शामिल हो गया। सबसे अधिक विदेशी पर्यटक महाराष्ट्र आ रहे हैं। कुल विदेशी पर्यटकों में महाराष्ट्र आने वालों की संख्या सत्रह दशमलव छह फीसदी बताई गई है। saharsa के चंडी स्थान विराटपुर में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। जिले के विराटपुर गांव में अवस्थित मां चंडी का स्थान इस इलाके का धरोहर है। कहा जाता है कि यहां महाभारत काल के अज्ञातवास के दौरान पांडवों ने भी मां की पूजा अर्चना की थी। यहां पुरातत्व विभाग को खुदाई में हजारों वर्ष पुराना अवशेष मिल चुका है। कहा तो ये भी जाता है कि मंदिर हजारों वर्ष पुराना है और मां चंडी यहाँ स्वयं अंकुरित हुई थी। इस जगह पर एक आश्चर्यजनक चीज देखने को मिलती है कि माँ की पूजा अर्चना के दौरान चढ़ाए जाने वाला जल कहाँ जाता है, इसकी जानकारी आज तक किसी को नहीं मिल पाई है। कई बार इसकी जानकारी लेने के लिए विशेषज्ञ अभियंताओं के दल को मंगाया गया, परंतु इसका पता नहीं चल पाया है। हाईकोर्ट ने राज्य सरकार से मांगा जवाब। बीते दिन पटना हाईकोर्ट में प्राइवेट बस संचालकों के साथ भेदभाव करने के मामले पर सुनवाई करते हुए राज्य सरकार से जवाब तलब किया है। इस दौरान जस्टिस राजन गुप्ता की खंडपीठ ने बिहार मोटर ट्रांसपोर्ट फेडरेशन द्वारा दायर याचिका पर सुनवाई करते हुए राज्य सरकार को दस दिनों के अंदर जवाब दायर करने का निर्देश दिया। इस दौरान याचिकाकर्ता के वकील अंशुल ने कोर्ट को बताया कि राजधानी पटना में बसों के परिचालन को लेकर प्राइवेट बस संचालक और सरकार बस संचालकों के बीच भेदभाव किया जाता है। उनका मानना था कि जहां एक तरफ प्राइवेट बस संचालकों को बैरिया बस स्टैंड भेज दिया गया है, वहीं दूसरी तरफ सरकारी बसें गांधी मैदान और मीठापुर से चलाई जा रही हैं, जिसकी वजह से ही प्राइवेट बस संचालकों को काफी नुकसान उठाना पड़ रहा है। जिस पर खंडपीठ ने तल्ख टिप्पणी करते हुए कहा है कि अराजकता की यह स्थिति उचित नहीं है। यह मामले पर अगली सुनवाई अब तीन मार्च को होगी। वोट के महत्व पर बनाए वीडियो, मिलेगा पुरस्कार। अगर आप मतदाता हैं और मतदान के महत्व से संबंधित कोई आकर्षक वीडियो बनाते हैं तो भारत निर्वाचन आयोग आपको पुरस्कृत करेगा। इसके लिए आयोग द्वारा जारी वेबसाइट और ईमेल पर वीडियो प्रश्नोत्तरी पोस्ट, गीत संगीत या स्लोगन लिखकर देना होगा। इसके लिए पंद्रह मार्च तक प्रतियोगिता में भाग लेने की तारीख निर्धारित की गई है। आयोग द्वारा इस बार प्रश्नोत्तरी प्रतियोगिता, वीडियो निर्माण प्रतियोगिता, पोस्टर डिजाइन प्रतियोगिता, गीत प्रतियोगिता और स्लोगन प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है, जिसकी सारी जानकारी लोग E C I S V E E P dot N I C dot I N slash contest पर जाकर ले सकते हैं। बीस सालों से लंबित है डी सी बिल। बिहार सरकार सरकारी राशि खर्च करने में जरूर आगे है, लेकिन हिसाब किताब रखने की जब बात आती है तो अक्सर इसमें मात खा जाती है। कैबिनेट विभाग का पैंतीस करोड़ से अधिक राशि दो हज़ार दो से तीन से लेकर के दो हज़ार इक्कीस तक का पेंडिंग है। अब जाकर मंत्रिमंडल सचिवालय विभाग हरकत में आई है, जिसके बाद ही अब मंत्रिमंडल सचिवालय विभाग ने सभी अपर मुख्य सचिव, प्रधान सचिव, सभी जिलों के डी एम, अभिलेखागार के निदेशक, बिहार राज्य नागरिक परिषद के उप सचिव को पत्र लिखा है। मंत्रिमंडल सचिवालय विभाग के संयुक्त सचिव सुमन कुमार ने दो हज़ार दो से तीन से लेकर के दो हज़ार बीस से इक्कीस कैबिनेट विभाग की तरफ से विभागों और जिलों को आवंटित राशि का लंबित उपयोगिता प्रमाण पत्र समायोजित करने को कहा है। बिहार में अब तक नहीं हुआ एक सौ अठारह ऑक्सीजन प्लांट के निर्माण का काम। बिहार में कोरोना की तीसरी लहर अब लगभग खत्म हो गई है। हालांकि मामले अभी भी आ रहे हैं, लेकिन राहत यही है कि अब कोरोना का खतरा पहले जैसा नहीं है। लेकिन इस बार राहत की एक और बात ये रही कि मामलों में भले ही तेजी से वृद्धि हुई, लेकिन लोगों को ज्यादा ऑक्सीजन की जरूरत नहीं पड़ी, क्योंकि अगर पड़ती तो मंजर शायद एक बार फिर से दूसरी लहर जैसा ही होता, क्योंकि अब तक बिहार के एक सौ अठारह ऑक्सीजन प्लांट बनकर तैयार ही नहीं हुए हैं। हालांकि इन सबके बीच स्वास्थ्य विभाग का दावा है कि बहुत जल्द काम पूरा कर लिया जाएगा। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडेय ने दावा किया है कि कोरोना की लहर भले ही अब नियंत्रण में है, लेकिन स्वास्थ्य विभाग आगे किसी भी स्थिति से निपटने को तैयार है। इसी के तहत राज्य के स्वास्थ्य संस्थानों में स्थापित एक सौ अठारह pressure swing observation oxygen generation plant में निर्बाध बिजली सप्लाई के लिए शीघ्र शीघ्र साइलेंट डीजल जनरेटर सेट लगाए जाएंगे। बिहार नगरपालिका एक्ट दो हज़ार सात के संशोधन पर केंद्र से जवाब तलब। बीते दिन पटना हाईकोर्ट ने बिहार नगरपालिका एक्ट दो हज़ार सात के चैप्टर पांच और इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस को राज्य सरकार द्वारा किए गए संशोधन की वैधता को चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई करते देखी गई। इस दौरान चीफ जस्टिस संजय करोल की डिवीजन बेंच में डॉक्टर आशीष कुमार सिन्हा की याचिका पर सुनवाई करते हुए केंद्र सरकार से जवाब तलब किया गया। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि यह मामला नगरपालिका में संवर्ग की स्वायत्तता से जुड़ा हुआ है। कोर्ट ने कहा है कि यदि एक सप्ताह में जवाब दायर नहीं किया जाता है तो कोर्ट बिहार नगरपालिका एक्ट दो हज़ार सात में किए गए संशोधन पर रोक लगा सकती है। अब इस मामले पर अगली सुनवाई अट्ठाईस फरवरी को की जाएगी। चन्नी पर भड़के सी एम नीतीश, कांग्रेस की पसंद पर उठाया सवाल। बिहार यू पी के लोगों के खिलाफ विवादित बयान देकर पंजाब के मुख्यमंत्री बिहार के साथ साथ पी एम मोदी के निशाने पर भी आ गए हैं। वहीं बिहार के मुखिया सी एम नीतीश ने भी अब चन्नी के बयान पर एक और बार प्रतिक्रिया दी है, जिसके तहत बीते दिन दिल्ली पहुंचने के साथ ही जब मीडिया कर्मियों ने उनसे चन्नी के बयान के बारे में पूछा तो उन्होंने कहा कि पता नहीं वो किस प्रकार के आदमी हैं जिन्हें कांग्रेस ने पंजाब का मुख्यमंत्री बना दिया है। बहुत ही गलत बयान है चन्नी का। बिहार के कितने लोग पंजाब में रहते हैं और कितने लोगों की सेवा करते हैं, कोई विदेश जाते हैं तो उनके सब काम को वहां बिहार के लोग देखते हैं। बिहार का महत्व कितना है ये बताने की जरूरत है।
लालू को मिला प्रियंका गांधी का साथ। जब से डोराडा कोषागार मामले की सुनवाई हुई है तब से ही जहां सत्ता पक्ष ने राजद सुप्रीमो को दोषी करार किए जाने के फैसले को सही करार किया है, वहीं कांग्रेस की तरफ से प्रियंका गांधी ने अब लालू यादव का समर्थन किया है, जिसके तहत ही बीते दिन मीडिया से बातचीत के दौरान उन्होंने कहा कि भाजपा की राजनीति का ये अहम पहलू है कि जो भी उनके सामने झुकता नहीं है उसको हर तरह से प्रताड़ित किया जाता है। लालू प्रसाद यादव जी पर इसी राजनीति के चलते हमला किया जा रहा है। मुझे आशा है कि उन्हें न्याय जरूर मिलेगा। इससे पहले भी चारा घोटाले के ही चार केस में सजायाफ्ता हो चुके लालू यादव को डोरांडा ट्रेजरी से जुड़े मामले में भी मंगलवार को आए फैसले में दोषी ठहराया गया। बिहार विधान परिषद चुनाव तारीख में हो रही देरी को बताया एक साजिश। बिहार में जल्द ही विधान परिषद चुनाव को लेकर कोई आधिकारिक तारीख का ऐलान हो सकता है। हालांकि यह ऐलान कब होगा कब नहीं ये कहना तो मुश्किल है, लेकिन राजद ने बिहार विधान परिषद चुनाव को लेकर बड़ी बात कह दी है, जिसके तहत राजद की तरफ से प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने मीडिया से बातचीत के दौरान आरोप लगाया और कहा कि इसके पीछे भाजपा की जरूर कोई साजिश है। वहीं उन्होंने आगे ये भी कहा कि कोरोना की तीसरी लहर के बाद स्थिति सामान्य हो चुकी है, सरकार और प्रशासन के सारे काम सामान्य तौर पर हो रहे हैं, पांच राज्यों के चुनाव भी हो रहे हैं और फिर विधान परिषद चुनाव में देरी क्यों की जा रही है। उन्होंने इसके पीछे भाजपा की साजिश का आरोप लगाते हुए कहा कि चुनाव आयोग तो महज भाजपा का एक प्रकोष्ठ बनकर रह गया है। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से है दर्ज। बांग्ला और हिंदी फिल्मों के प्रसिद्ध गायक, संगीतकार और अभिनेता पंकज मलिक का निधन उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ था। भारत में उन्नीस सौ छियासी में पहली बार कंप्यूटरीकृत रेलवे आरक्षण टिकट की शुरुआत हुई। सोलह सौ तीस में मराठा साम्राज्य के पहले शासक छत्रपति शिवाजी महाराज का जन्म जुन्नर में हुआ था। उन्नीस सौ तीस में दक्षिण भारतीय फिल्म निर्देशक के विश्वनाथ का जन्म हुआ। भारत के प्रसिद्ध विद्वान, समाजवादी विचारक, शिक्षा शास्त्री और देशभक्त नरेंद्र देव का निधन उन्नीस सौ छप्पन में हुआ। बांग्ला और हिंदी फिल्मों के प्रसिद्ध गायक, संगीतकार और अभिनेता पंकज मलिक का निधन उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ। अब व्हाट्सएप कॉल करने में आएगा डबल मजा। व्हाट्सएप दुनिया में सबसे लोकप्रिय इंस्टेंट मैसेजिंग ऐप में से एक है। ऐप को अपडेट रखने के लिए कंपनी इसमें नए नए फीचर्स भी जोड़ती रहती है और अब व्हाट्सएप ने एक नया अपडेट जोड़ने का फैसला किया है। दरअसल जल्द ही चुनिंदा बीटा एंड्रॉइड यूजर को वॉइस कॉलिंग के लिए एक नए इंटरफेस मिलने वाला है। नया इंटरफेस निश्चित रूप से एंड्रॉइड और आई ओ एस दोनों यूजर के लिए रोल आउट किया जाएगा, लेकिन फिलहाल ये टेस्टिंग फेज में है और बीटा एंड्रॉइड यूजर के साथ इसकी टेस्टिंग का काम किया जा रहा है। डब्ल्यू ए बीटा info की रिपोर्ट बताती है कि Android beta two point two two point five point four के लिए व्हाट्सएप अपडेट लाया गया है, जो चुनिंदा यूजर के लिए नया वॉइस कॉलिंग इंटरफेस लेकर आया है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है गौतम कुमार, दिव्यांशु कुमारी, गौतम सिंह, शंकर मुखिया, अखिलेश कुमार, सत्यम पांडे, धीरज कुमार, गोरना शर्मा, महासेठ माइकल, नवीन कुमार, गौतम सिंह, मनोज कुमार। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। लेकिन सवाल की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप क्रिकेट प्रेमी हैं और क्रिकेट से जुड़े समाचार को सुनना चाहते हैं तो आप हमारे दूसरे चैनल चक the cricket को सब्सक्राइब करें। हमारे इस चैनल पर आपको हर दिन क्रिकेट से जुड़े समाचार मिलेंगे। इसका लिंक आपको अपनी स्क्रीन पर दिख रहा होगा। अब चलिए बढ़ते हैं सवाल की ओर।
आपके अनुसार बिहार सरकार की तरफ से पर्यटन के क्षेत्र में किए जा रहे काम से क्या आने वाले समय में बिहार में पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।